हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम शुमाइल है, आप लोग देख रहे हैं वाई टेक न्यूज़। करता हूँ अच्छी वीडियो। आज मैं करूंगा कंप्लीट comparison Mi 11 Lite का, जो कि बिल्कुल न्यूली लॉन्च हुआ है, और पहले से लॉन्च हुए Redmi Note 10 Pro, जो कि Redmi Note 10 Pro Max के नाम से भी इंडिया में। और आपको बताऊंगा इन दोनों में से कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट है, कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए। दोनों ही फ़ोन सेम प्राइसिंग में आते हैं, प्राइसिंग के स्पेक्ट से देखा जाए, लेकिन Mi 11 Lite जो है इनकी फ्लैगशिप सीरीज को इनहेरिट करते हुए आता है, फ्लैगशिप लेवल का सबसे छोटा भाई है। और Redmi Note 10 Pro यहाँ पर आपको जो मिड रेंज का किंग माना जाता है और वाकई किंग भी है। जब से ये फ़ोन आया है स्टॉक में शॉर्ट में है, काफ़ी लोग ले रहे हैं। खैर, अब मैं बात करूँ दोनों की कि दोनों में से कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट है। सबसे पहले बात करता हूँ डिज़ाइन की। डिज़ाइन वाइज यहाँ पर आपको Mi 11 Lite बिल्कुल न्यू और रिफ्रेशिंग लुक लेकर आता है, और ये बिल्कुल सेम लुक है जो कि आपको Mi 11 में दिखता है। मतलब फ्लैगशिप लेवल का जो डिज़ाइन है वो आपको एक मिड रेंज में मिलता है। और यहाँ पर आपको जो बिल्ड क्वालिटी मिलती है वो पॉलीकार्बोनेट मतलब प्लास्टिक है। यहाँ पर आपको कोई भी ग्लास बिल्ड क्वालिटी मिलती है Mi 11 में, Mi 11 Lite में एक प्लास्टिक बिल्ड क्वालिटी है। इसी वजह से इसका जो वेट है वो सबसे ज़्यादा हल्का फ़ोन कहूँ अगर आजकल के वक्त का तो आ, गलत नहीं होगा। यहाँ पर आपको जो वेट मिलता है वो इंसेन है, 157 ग्राम। जी हाँ, जो लोग लाइट वेट फ़ोन चाहते हैं और बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश फ़ोन चाहते हैं, this is one of the best phone in market. और अगर मैं बात करूँ Redmi Note 10 Pro की, तो यहाँ पर आपको जो डिज़ाइन मिलता है वो प्रीमियम मिलता है। फ्रंट एंड बैक पे गोरिल्ला ग्लास 5 मिलता है और जो फ्रेम है वो प्लास्टिक का है। तो यहाँ पर आपको जो प्रीमियमनेस है वो ज़्यादा मिलती है Redmi Note 10 Pro में। और यहाँ पर आपको जो डिज़ाइन है वो वैसे ही मिलता है जैसे Redmi Note 10 में मिलता है, और डिज़ाइन इसका भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। लेकिन जो वेट है यहाँ पर ऑलमोस्ट 200 ग्राम का वेट मिलता है, तो वेट यहाँ पर ज़्यादा हो जाता है। तो ये आपके ऊपर है कि आपको प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी चाहिए, थोड़ा सा वेटेड फ़ोन, ये लाइट वेट, और आपको जो है एक पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक से आप काम चला लोगे। खैर, अब मैं बात करूँ अगर दोनों की डिस्प्ले की, तो डिस्प्ले दोनों का ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंसेस ज़रूर हैं। जैसे कि Mi 11 Lite में आपको एक साइड मतलब जो पंच होल है वो साइड में मिलता है, और यहाँ पर आपको फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। और जबकि Redmi Note 10 Pro में आपको एक यहाँ पर भी आपको एक super AMOLED full H D plus panel मिलता है, लेकिन जो साइड में जो होल पंच है वो बिल्कुल बीच में ले आए, मिड में। तो दोनों देखने में अच्छे लगते हैं, लेकिन आपकी प्रेफरेंस किस में है। दोनों फ़ोन्स डिस्प्ले ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन जो मेन डिफरेंस है Mi 11 Lite को जो थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं वो ये है कि Mi 11 Lite में आपको जो कलर्स मिलते हैं वो 1 बिलियन कलर हैं। मतलब यहाँ पर इतने कम प्राइसिंग में Xiaomi इस चीज़ को लेकर आए, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। तो यहाँ पर जो स्क्रीन के कलर्स हैं वो Mi, Mi 11 Lite में और ज़्यादा अच्छे लगेंगे।
अच्छा अब बात करूँ अगर दोनों की स्क्रीन साइज़ की तो आपको Redmi में जो स्क्रीन साइज़ मिलता है वो 6.67 इंचेस का मिलता है, जबकि Mi 11 Lite थोड़ा सा छोटा है। यहाँ पर आपको जो स्क्रीन साइज़ मिलता है वो मिलता है 6.55 इंचेस का। तो ये आपके ऊपर है कि आपको थोड़ा सा छोटा फ़ोन चाहिए तो थोड़ा बड़ा फ़ोन लेंगे आप। मेरे ख्याल में डिस्प्ले आपके ऊपर छोड़ता हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में तो मुझे ज़्यादा अच्छा Mi 11 lite लगा है डिस्प्ले में, लेकिन दोनों की डिस्प्ले आउटस्टैंडिंग है। खैर, अब मैं बात करूँ दोनों की परफॉर्मेंस की तो परफॉर्मेंस की क्या बात करूँ? सेवन थर्टी टू जी दोनों में सेवन थर्टी टू जी दोनों में स्नैपड्रैगन का, दोनों six G B one twenty eight G B में आते हैं। Redmi में आपको eight G B one twenty eight G B का वेरिएंट मिल जाता है। तो all in all U F S two point two दोनों में तो ऑल इन ऑल सेम है। अब मैं बात करूँ कैमरा की तो कैमरा यहाँ पर डिफरेंस है। कैमरा बाकी फ्रंट कैमरा दोनों का सोलह सोलह मेगा पिक्सल का है, कोई चेंज नहीं। बाकी जो अगर मैं बात करूँ बैक कैमरे की तो Redmi में आपको one hundred and eight plus eight plus five plus two mega pixel camera मिलता है। और एट मेगा पिक्सल का वाइड एंगल में कैमरा है, फाइव मेगा पिक्सल का माइक्रो कैमरा है, टू मेगा पिक्सल का डेप्थ कैमरा डेप्थ सेंसर है। एक सौ आठ मेगा पिक्सल का कैमरा जो है Redmi का काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा डिटेल पिक्चर देता है। ऑल इन ऑल पिक्चर काफ़ी ज़्यादा अच्छी आती है। लेकिन Mi 11 lite में आपको sixty four plus eight plus five सिर्फ तीन कैमरा मिलते हैं, चौथा कैमरा नहीं मिलता। वैसे भी Redmi में चौथा कैमरा नहीं देते तो कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला था। लेकिन यहाँ पर जो मेन सेंसर है वो सिक्सटी फोर मेगा पिक्सल का है, एट मेगा पिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और फाइव मेगा पिक्सल का एक माइक्रो कैमरा है। तो 64 और 108 मेगापिक्सल में ज़्यादा फ़र्क नहीं है। Mi 11 lite में आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी इमेजेस प्रोवाइड करेगा। अगर आप दोनों को साइड बाय साइड कंपेयर करोगे तो आपको खास ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखेगा। दोनों में डायनामिक रेंज काफ़ी ज़्यादा अच्छी होगी और ऑल इन ऑल आपको कैमरा दोनों में अच्छा मिलेगा। हाँ 108 मेगापिक्सल का बेनिफिट Redmi के पास ज़रूर है। तो अगर आप 108 मेगापिक्सल का कैमरा चाहते हैं तो Redmi की तरफ जाएँ, वरना दोनों ही कैमरे के लिए आप रिकमेंड कर सकता हूँ मैं, दोनों ले सकते हैं आप। बात करूँ बैटरी की तो बैटरी जो है वो काफ़ी ज़्यादा कम है। <laughs> कम तो नहीं कहूँगा, लेकिन Mi 11 lite में आपको जो है four thousand two hundred thirty M H की बैटरी मिलती है। इसी वजह से ये फ़ोन थोड़ा लाइट हो जाता है। और Redmi में आपको ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, तो आपके ऊपर है। दोनों में आपको थर्टी थ्री वाट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। तो ये आपके ऊपर है कि आप कौन सी जो है फ़ोन लेते हो। बाकी ऑल इन ऑल जो अदर स्पेसिफिकेशन है, हाँ एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, Mi 11 lite में आपको एक हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, जबकि Redmi में आपको एक ड्यूअल सिम प्लस मेमोरी कार्ड मिलता है, जो ये Redmi का एडवांटेज है। दोनों में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा तेज़ हैं। दोनों में आपको फेस अनलॉक मिल जाता है जो कि ऑलमोस्ट तेज़ ही है। बाकी दोनों में आपको आयर ब्लास्टर मिलता है, दोनों यूएसबी टाइप सी को सपोर्ट करते हैं। दोनों में आपको जो है ऑल इन ऑल जो बाकी स्पेसिफिकेशन है सेम ही है। अब कौन सा फ़ोन लेना चाहिए? देखो भाई, अगर आपको थोड़ी बड़ी बैटरी चाहिए और गिलास बिल्ड क्वालिटी चाहिए और 108 मेगापिक्सल का कैमरा चाहिए तो you should go with Redmi। लेकिन अगर आपको एक सिल्क स्लिम और बहुत ही ज़्यादा गुड लुकिंग फ़ोन चाहिए, आपके हाथ में हो तो आपको फील हो यार ये लाइट वेट है, अच्छा लग रहा है हाथ में, और एक न्यू, बिल्कुल न्यू और रिफ्रेशिंग डिज़ाइन चाहिए तो आप Mi 11 लाइट की तरफ जाओ। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.